कहाँ के निवासी
ओम पाटीदार नाम है मेरा, मैं यहीं मूल निवासी नांदरा का ही हूँ। एक्चुअल नर्सरी है, वेजिटेबल नर्सरी। इसमें पपीता, मिर्च, टमाटर, बैगन की, गोभी की इनके पौध तैयार होती हैं। और इसकी शुरुआत सर 2013 में हुई थी। मैंने सर बीएससी करा, एमएससी करा हॉर्टिकल्चर से। उसके बाद बायोस्टेट क्रॉप इंडिया लिमिटेड में जॉब करी छः महीने, आठ महीने। फिर जाके कुछ ट्रेनिंग करी थी मैंने दुर्गापुर जयपुर में। वहाँ से ऐसा ख्याल आया कि एक नेट हाउस पॉली हाउस बनाया जाए और आसपास के किसानों का भी उसको लाभ मिले और कुछ अपनी भी जीविका चले। फिर मैंने अपनी जॉब छोड़ी और इस फील्ड में आ गया। इस फील्ड में शासन द्वारा पचास परसेंट का अनुदान प्राप्त हुआ। कुछ अट्ठारह लाख रुपए अनुदान हुआ था एक एकड़ के पॉली हाउस में। उसके बाद ये काम चालू करा और जब से चालू करा ठीक ठाक चल रहा है, कोई कोई समस्या नहीं है। शुरुआत तो सर, शुरुआत एक हेक्टेयर में करा था और पता मैंने सर आसपास की रिक्वायरमेंट देख ली थी कि आने वाला समय जो है किसानों के लिए नर्सरी का ही है।
पता कैसे चला इसके बारे में?
किसान अब खेत में नर्स पौध नहीं तैयार करेगा क्योंकि उसको पौधों स्वस्थ चाहिए, बढ़िया चाहिए, बेहतरीन यील्ड वाले चाहिए। और बस यहीं से शुरुआत हो गई थी सर। और जब शुरुआत हुई और एक दो बार, एक दो साल में अच्छे अच्छा रिस्पांस आया तो उसके बाद तो फिर आदमी को बूस्टर मिल ही जाता है।
इसके पहले किस तरह खेती होती थी? क्या कौन सी फसल ले रहे थे?
इसके पहले सर अपने जो खेत में है वो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर पारंपरिक खेती क्या कर रहे थे सर, कपास, मिर्ची, टमाटर। पर उनकी जो पौध एक्चुअल तैयार होती थी वो खेत में ही तैयार करते थे, तो या तो आधी पौध मर जाती थी या जो आधी बचती थी वो बीमारी वाली हो जाती थी। तो इसके लिए मैंने इंसेक्ट नेट या पॉली हाउस इसका कंसेप्ट समझ में आया था कि इसमें पौधे जो तैयार होंगे पूर्णतः स्वस्थ होंगे, उनकी उत्पादन क्षमता अच्छी रहेगी, कीट रहित रहेंगे। इसलिए ये नर्सरी का पर्पस वहाँ से चालू हुआ सर।
कितना मुनाफा हो जाता है?
साढ़े चार एकड़ में कर रहा हूँ सर, लगभग अट्ठारह हज़ार स्क्वायर मीटर में। और मुनाफा ठीक है सर, हाँ, मेरे साथ मेरे एम्प्लॉइयों की और कम से कम चालीस पचास लेबरों की पर डे की जीविका चल जाती है सर।
तो वो कितने सीजन आप इसमें फसल लेते हो, आप पौधे लगाते
सर दस महीने काम रहता है इसमें। <clears throat> मेजर जनवरी फरवरी में थोड़ा सा रिलैक्स रहता है क्योंकि हमारे पपीता पपीता का सीज़न हमारा इधर ख़त्म हो गया। फिर मार्च ऐसे लगा के दिसंबर तक, मार्च में हम मिर्ची की रोप डालना चालू कर देते हैं, फिर सितंबर में टमाटर चालू हो जाता, नवंबर में तरबूज चालू हो जाता है। ऐसा दिसंबर तक काम रहता है। जो सामान्यतः होती इससे भी वही होती, उससे भी होता है, समय बच जाता है। और उसके बाद में क्या है सर, यील्ड अच्छी आ जाती है और कुछ कुछ लागत भी कम निकलती लगती है किसानों को।
मेहनत ज़्यादा रहती है कम रहती है?
मेहनत कम लेती ना सर। आपका डेढ़ दो महीना यहाँ निकल गया, मेरे दो तीन महीने की क्रॉप है, आपने चार महीने की क्रॉप है, एक डेढ़ महीना यहाँ निकल गया, फिर आपको तीन महीने ही खर्च करना है, तीन महीने ही लेबर लगाना है, तीन महीने उसको पेस्टिसाइड देना है, तीन महीने खाद देना है, एक डेढ़ महीना उसकी बीस पच्चीस परसेंट लाइफ साइकिल यहाँ निकल गई पौधे की, बाकी seventy eighty percent life cycle में इतना खर्चा नहीं होगा और उत्पादन ज़्यादा आ जाएगा।
Deepak Pandey, Local18, Khargone.